हलो बच्चो स्वागत है मेरे चैनल पर मैं हूँ आपका ट्यूटर बिजेश और मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आपको जितने भी 39 सम्स मैंने कराए हैं वो सब समझ में आये हैं और अब हम देखते हैं 48 सम्स एक माँ कोले प्लेलिस्ट करें ठीक है से तीन चार पांच साथ और कितें चैल हुए एक तो थीन नमबर वाले चार पत्चिस च्टो पांचंश एक से अलविए त्वागता है और सथी आपनल साइस ऑफ दीश तेगो मोड नवाद क्या होता है मोड मतलब mode मतलब जो value frequently occur होती हो बार-बार occur होती हो अब यह क्या modal value है हमारा यहाँ पर mode पता चलेगा अपने को देखो इन सभी में से सबसे जादा बार कौन occur होता है यह वाला इसके reference में जो अपना class आता है ना ठीक है that is modal class तो यह हमारा modal class है यह वाला सब्सक्राइब यहाँ क्या कर रहा हम यह अपना modal class है ठीक है तो अब्सर्व देटा है इन सेकेंड रो among all 25 is the biggest so 25 is the mode and corresponding class is the modal class for the sum so it is a modal size तो modal size कितना है 5 modal class actually modal size denote करता है ठीक है अबता है ना कि mode क्या होता है values which occur frequently mode क्या होता है mode मतलब values values which occur frequently frequently समझ में आए तो जो frequently occur करता है उसको बोलते है mode और वो particular किस class का है उसको बोलते है modal class और यहाँ पर modal size हमारा 5 है ठीक है चलो easy है यार कुछ जाए difficult नहीं I hope आपको यह मेरा explanation समझ में आया होगा so इसी तरह के और sum सम करते रहेंगे मिलते हैं अंगले वीडियो में और हाँ प्राक्टिस करते रहना जाद से जाद है thanks a lot for watching do take care bye bye